हेलो दोस्तों, HINDIMIRROR पर फिर से आपका स्वागत है। कैसे हैं आप सब? दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपके लिए नाटक और एकांकी से संबंधित आपके जो है एमसीक्यू लेकर आए हैं और इस सीरीज़ में आज हमने आपके लिए 65 क्वेश्चंस लिए हैं जो बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं। ये आपके 200 क्वेश्चंस में से हमने छाटे हैं 65 क्वेश्चंस जो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं आपके, तो इसलिए आप पूरी वीडियो ज़रूर देखना। ये आपके सभी कंपटीशन जितने भी आप देते हैं, PGT, TGT, BA, MA, जितने भी कंपटीशन आपके होते हैं सभी में ये क्वेश्चंस आते हैं नाटक और एकांकी से संबंधित। तो हमने इसमें नाटक और एकांकी दोनों के ही क्वेश्चन मिक्स करके लिए हैं और ये 65 क्वेश्चंस हैं। वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करना, क्वेश्चंस पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना। और जो स्टूडेंट आज इस पर नए हैं चैनल पर, वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को हिट कर दें, जिससे नई वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। और जो पुराने दोस्त हैं वो वीडियो को पसंद करके आगे शेयर करें, जिससे और बच्चों को भी इसका बेनिफिट्स हो। चलिए शुरू करते हैं आज के क्वेश्चंस की श्रृंखला आपकी। पहला है, हिंदी नाटकों का विकास क्रम किस लेखक की रचनाओं से प्रारंभ हुआ? भारतेंदु, उपेंद्रनाथ अश्क, जयशंकर प्रसाद या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जो आपके हिंदी नाटक का जो विकास क्रम शुरू हुआ था वो भारतेंदु जी से शुरू हुआ था। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। दोस्तों, हमने ये जितने भी नाटक हैं, निबंध हैं, आपके जो हैं एकांकी हैं, आपकी जितनी भी विधाएँ हैं, सभी की हमने जो है डिस्क्रिप्शन में उनके लिंक दिए रहते हैं। तो आप जितने भी आपकी वीडियो जौन सी भी आपको चाहिए, डिस्क्रिप्शन में से उनके लिंक पे आप क्लिक करके देख सकते हैं। और अगर आपको और किसी टॉपिक की भी रिक्वायर रहती है तो आप जो है कमेंट बॉक्स में हमें बता सकते हैं। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। सन 1900 से 1950 ईस्वी तक कालावधि को किस नाटककार के नाम जाना जाता है? जो 1950 से 1900 से 1950 ईस्वी तक का कालावधि यानी समय है, वह किस नाटककार के नाम पर है? तो यह है प्रसाद युग के नाम पर। भारतेंदु जी से तो शुरू हुआ नाटक, लेकिन है प्रसाद युग के नाम पर। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। रत्नावली नाटक का हिंदी में अनुवाद किस भाषा से किया किया गया था? जो रत्नावली नाटक है उसका हिंदी में अनुवाद किस भाषा से किया गया था? मराठी, बंगला, संस्कृत या फिर अंग्रेजी? तो तीसरे का आपका उत्तर होगा सी, संस्कृत से। जो रत्नावली नाटक है उसका हिंदी में अनुवाद किस भाषा से किया गया था? तो वो किया गया था संस्कृत से अनुवाद। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। इनमें से कौन सा भारतेंदु का मूल नाटक नहीं है? जो भारतेंदु जी हैं हरिश्चंद्र जी, तो उनका मूल नाटक कौन सा नहीं है? पाखंड विडंबन, सती प्रताप, नीलदेवी या फिर अंधेर नगरी? तो आपको पता होगा या नहीं पता है तो मैं आपको बता देती हूँ। जो पाखंड विडंबन है वो इनका मूल नाटक नहीं है, ये अनुवादित नाटक है। अब प्रश्न बनता है कि जो पाखंड विडंबन है वो किससे अनुवाद हुआ, किससे इसका अनुवाद हुआ जो इन्होंने इसका पाखंड विडंबन नाम रखा? तो ये है प्रबोध नोट कर लीजिए आप, जिससे ये अनुवादित हुआ है प्रबोध चंद्रोदय। प्रबोध चंद्रोदय, ठीक है, ये इससे अनुवादित करके भारतेंदु जी ने इसका नाम रखा पाखंड विडंबन, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। अंग्रेजी नाटक मर्चेंट ऑफ वेनिस का अनुवाद भारतेंदु जी ने किस नाम से किया? यहाँ पर क्या है पूछ रहे हैं ये, ऊपर तो इन्होंने पूछा था कि कौन सा नहीं है उनका मूल नाटक, और यहाँ पर पूछा है कि जो अंग्रेजी नाटक है मर्चेंट ऑफ वेनिस का अनुवाद, यहाँ पर उन्होंने नाम बता दिया आपको, और यहाँ पर उन्होंने ये पूछा है कि अनुवाद भारतेंदु जी ने किस नाम से किया। वहाँ ऊपर वाले क्वेश्चन में आपको नाम बता दिया था, लेकिन वहाँ पर पूछा था कौन सा नहीं है। अब यहाँ पर पूछा है कि नाम पूछा है विद्या सुंदर, वेनिस का व्यापारी, मुद्रा राक्षस या फिर दुर्लभ बंधु। तो पांचवे का आपका उत्तर होगा डी, ठीक है, दुर्लभ बंधु। किससे इसका अनुवाद हुआ है? मर्चेंट ऑफ वेनिस से। और ये नाटक कैसा है? अंग्रेजी नाटक, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। अब देखिए ऊपर भी एक प्रश्न बन जाता है आपका, जो प्रबोध चंद्रोदय है वो अंग्रेजी है, संस्कृत है, बांग्ला है, किस तरह का है वो आप मुझे बताएंगे कमेंट बॉक्स में कि जो आपका प्रबोध चंद्रोदय है किस तरह का नाटक है, कौन सी भाषा का है। श्री चंद्रावली नाटिका किस नाटककार की रचना है? प्रसाद की, भारतेंदु जी की, भुवनेश्वर प्रसाद जी की, धर्मवीर भारती की। तो इसका भी उत्तर आपका भारतेंदु जी होगा। चलिए अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा नाटक भारतेंदु जी का नहीं है? सती प्रताप, प्रेम जोगनी, वैदिक हिंसा, हिंसा न भवती, कारवा। अब देखिए सातवें का उत्तर क्या होगा आपका? सातवें का उत्तर आपका होगा डी, ठीक है। अब ये जो सातवां है आपका, इसका आप उत्तर जो है अब यहाँ बनता है प्रश्न कि कारवा किसका है। अब दोस्तों मैं आपको सारे ही प्रश्न जो है बताती चलती हूँ, क्योंकि मैंने कई बार आप लोगों से बोला कि प्रश्न का उत्तर दीजिए दीजिए, अगर आपको पता है तो उससे क्या होता है कि अगर आप प्रश्न का उत्तर देते हैं तो उसको आप एक चीज़ खोजते हो तो आपको दस, आप एक प्रश्न खोजते हो दस प्रश्नों के आपको उत्तर मिल जाते हैं साथ में। तो ऐसा काम किया कीजिए, उससे आपके ज्ञान में भी बढ़ोतरी होती है साथ में। तो अभी मैंने आपसे ऊपर पूछा था कि जो आपका प्रबोध चंद्रोदय जो उन्होंने अनुवाद किया है वो किस भाषा में, आप बताएंगे, ठीक है। अब कारवा मैं आपको बता देती हूँ, कारवा है भुवनेश्वर प्रसाद जी का। नोट कर लीजिए, आप इसको नोट डाउन भी करते रहा कीजिए जो नहीं पता रहते हैं, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि एक एक क्वेश्चन आप कहीं भी ढूंढ लीजिए मिलता नहीं है, कई बार ऐसा होता है। और जो है अब जब हम जैसे वीडियो देखते रहते हैं देखते रहते हैं, उन क्वेश्चंस के हमें आंसर मिल जाते हैं। ये भुवनेश्वर प्रसाद जी का है, ये भी बता देती हूँ, ये उन्होंने 1935 में लिखा, यानी कि 1935 में उन्होंने ये लिखा था कारवा। बाकी सब तो आपको पता ही है भारतेंदु जी के हैं, बाकी उनका एक नहीं था वो आपको बता दिया।
फिर अगला प्रश्न है, विशेष विषमौषधम नाटक के रचयिता का नाम बताइए। भारतेंदु उपेंद्र नाथ अश्क, लक्ष्मी नारायण मिश्र या विष्णु विष्णु प्रभाकर? तो आठवें का आपका उत्तर होगा ए, इसके भी भारतेंदु जी हैं, विश्व विशेष विषमौषधम नाटक के रचयिता। फिर अगला है, संस्कृत नाटक प्रबोध चंद्रोदय का अनुवाद भारतेंदु जी ने किस नाम से किया? आप देखो, अब यहीं पर आपको इसका उत्तर मिल गया। मैंने आपसे पूछा था ना कि प्रबोध चंद्रोदय कौन सी भाषा में है, तो ये है संस्कृत में। चलिए आप नोट कर लेना इसको। अब ये भी प्रश्न देखो, अब मैंने आपको कल भी वीडियो में जब मैंने आपको निबंध की वीडियो बनाई थी उसमें मैंने आपको बताया था कि एक ही प्रश्न जो है रिपीट मतलब बदल बदल के आ जाता है। अब ये क्वेश्चन यहाँ पर दूसरी तरीके से पूछा था ऊपर कि जो है पाखंड विडम्बन क्या है, मतलब अनुवादित है नहीं है, कौन सा मूल नाटक है। यहाँ पर क्या पूछ लिया इन्होंने, इसका सीधा नाम पूछ लिया और इसका आंसर आपको पता ही है कि पाखंड विडम्बन है, नौवें का आंसर। चलिए अब अगले प्रश्न पे चलते हैं। चोर पंचाशिका नाटक का अनुवाद भारतेंदु जी ने किस नाम से किया है? चोर पंचाशिका नाटक का अनुवाद भारतेंदु जी ने किस नाम से किया? अब ये चोर पंचाशिका किस भाषा में है ये भी आप बताएंगे। विद्या सुंदर, कर्पूर मंजरी, पाखंड विडम्बन या फिर मुद्रा राक्षस, बताइए। तो दसवें का आपका उत्तर होगा ए, विद्या सुंदर। अब इसका अनुवाद तो विद्या सुंदर नाम से हो गया है, हिंदी में हो गया, परंतु चोर पंचाशिका किस भाषा में प्रश्न ये बन जाता है, तो आप इसका उत्तर दीजिए, वो तो आपको मिल ही गया जो मैंने पहले पूछा था। अगला प्रश्न है, भारतेंदु के पिता गोपाल चंद्र गिरधर दास ने किस नाटक की रचना की? रामायण महानाटक, नहुष, प्रद्युम्न विजय या फिर जानकी मंगल? तो इसमें बताना है कि भारतेंदु जी के तो अब तक हम पढ़ते आ रहे हैं, लेकिन इनके पिताजी ने, जो इनके पिताजी का नाम देखो आपको पता चल गया, गोपाल चंद्र गिरधर दास है इनके पिता का नाम, तो इन्होंने किस नाटक की रचना की है इसमें आपको बताना है। तो उन्होंने नहुष की की है। अब ये नहुष जो नाटक है ये किसने प्रथम नाटक माना है, ये प्रश्न भी बनता है, तो आपको अगर पता है तो बताएंगे कमेंट बॉक्स में। चलिए अगला प्रश्न है, किस नाटककार ने नाट्य शिल्प से संबंधित नाटक नामक ग्रंथ लिखा है? तो आपको बताना है किस नाटककार ने नाट्य शिल्प से संबंधित नाटक नाटक नामक ग्रंथ लिखा है। तो बारहवें का आपका उत्तर जयशंकर प्रसाद जी, ब्रजवल्लभ मिश्र, भारतेंदु, धर्मवीर भारती, तो बारहवें का आपका सी ही है, यानी कि भारतेंदु जी हैं। चलिए अगला प्रश्न, जानकी मंगल अठारह सौ अड़सठ ईस्वी 1868 ईस्वी नामक नाट्यकृति के रचयिता कौन है? शशि प्रसाद शास्त्री, शीतला प्रसाद त्रिपाठी, भारतेंदु, प्राण प्राणचंद चौहान। तो तेरहवें का आपका उत्तर होगा बी, शीतला प्रसाद त्रिपाठी, जानकी मंगल इनका लिखा हुआ है। चलिए ठीक है, अगले प्रश्न पे चलते हैं। भारतेंदु जी ने किस प्रहसन में भ्रष्ट शासन तंत्र पर प्रहार किया है? नीलदेवी, अंधेर नगरी, विद्या सुंदर या फिर धनंजय विजय। तो जो भारतेंदु जी ने एक इनका प्रहसन है ये, तो ये भ्रष्ट शासन तंत्र पर उन्होंने प्रहार किया है, वह किसके द्वारा किया है? तो वो उन्होंने अंधेर नगरी के द्वारा किया है। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। तप्ता स्वर्ण, रणधीर, प्रेम मोहिनी नाटकों के रचयिता इनमें से कौन है? राधा कृष्ण दास, भारतेंदु जी, लाला श्रीनिवास दास या फिर कोई नहीं? तो पंद्रह का आपका उत्तर होगा सी, लाला श्रीनिवास दास। कौन है लाला श्रीनिवास? अभी आपको बताए थे भारतेंदु जी के पिताजी। अगला प्रश्न है, संयोगिता स्वयंवर नाटक के रचयिता कौन है? श्रीनिवास दास, बालकृष्ण भट्ट या फिर राधा कृष्ण दास या फिर भारतेंदु जी? तो सिक्सटीन का भी आपका उत्तर श्रीनिवास दास जी ही होंगे। चलिए अगला प्रश्न है, रेल का विकट खेल नामक नाटक के रचयिता कौन है? राधाचरण गोस्वामी, बालकृष्ण भट्ट, उदय शंकर भट्ट या फिर भारतेंदु जी? तो सेवनटीन का आपका होगा बी, बालकृष्ण भट्ट जी। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं, रणधीर प्रेम मोहिनी नाटक किस प्रकार का है? अब ये तो अभी आपको और बता ही दिया कि रणधीर प्रेम मोहिनी किनका है, लेकिन ये नाटक किस प्रकार का है? दुखांत है, सुखांत है, प्रसादांत है या फिर कोई नहीं है? तो ट्वेंटी सेवन का आपका उत्तर होगा, बताइए इसका होगा दुखांत। ये क्वेश्चंस बहुत ही आता है आपका, ठीक है, ये किस तरह का नाटक है। भारतेंदु जी ने अपने मौलिक और अनुदित नाटकों के द्वारा नई हिंदी को लोकप्रिय बनाया, पारसी रंगमंच का विरोध किया तथा प्राचीन नाटकों का उद्धार किया। उन्होंने क्या किया, जो अपने मौलिक मौलिक और अनुदित तो मुझे लगता है सभी बच्चों को पता होगा कि मौलिक क्या होता है, अनुदित क्या होता है। अनुदित होते हैं जो आप और किसी भाषा के नाटक, उपन्यास कुछ भी उठाकर आप उसका अनुवाद कर देते हो हिंदी में, तो वो अनुदित हो गया किसी भाषा में। और मौलिक जो आप खुद से लिखते हो मौलिक हो जाता है। कभी आप जैसे किसी पत्रिका में आप अपनी रचनाएँ या कुछ भी देते हो उसको मौलिक बोलते हैं। आपने जो है राज इन्होंने उद्धार किया, तो यह कथन किस आलोचक ने दिया है? रामचंद्र शुक्ल जी ने, डॉक्टर नगेंद्र जी ने, रामविलास शर्मा जी ने, फिर हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने। तो ट्वेंटी एट का आपका उत्तर होगा सी, ये उन्होंने रामविलास शर्मा जी ने उनके बारे में कहा है या कथन है उनका। अगला प्रश्न है, मेरी इच्छा भारतीय इतिहास के अप्रकाशित अंश में से उन प्रकांड घटनाओं का दिग्दर्शन कराने की है जिन्होंने हमारी वर्तमान स्थिति को बनाने का बहुत कुछ प्रयत्न किया है। देखिए कितना अच्छा कथन ये दिया गया है, किसके द्वारा, जिसी के इन चारों में से किस नाटक में, तो ये प्रसाद जी ने दिया है, ठीक है, लेकिन किस नाटक की भूमिका में ये कहा है उन्होंने, कितना सुंदर कथन उन्होंने कहा है। ध्रुव स्वामिनी में कहा है उन्होंने यह कथन, या फिर चंद्रगुप्त में, या स्कंदगुप्त में, या विशाख में। तो ये है उन्होंने भूमिका में दिया है कथन, किसने? प्रसाद जी ने। तो किसमें दिया है? तो ट्वेंटी नाइन का आपका उत्तर है डी, विशाख में। तो विशाख के द्वारा वो क्या दिखाना चाहते थे कि भारतीय इतिहास के अप्रकाशित अंश जो अभी तक किसी को पता ही नहीं चले हैं, प्रकांड घटनाओं जो घटनाएं हुई, हुई हैं उनका दर्शन कराने की, मेरी वर्तमान स्थिति को बताने की कैसा हुआ है उस वक्त, मेरी क्या है, मेरा प्रयत्न है या मेरी इच्छा है, जो भी है। प्रसाद जी ने इनमें से किस वर्ग के नाटककार हैं? आदर्शवादी, ऐतिहासिक, समाज सुधारवादी या फिर कोई नहीं? तो तीसवें का आपका उत्तर होगा बी, ऐतिहासिक नाटककार हैं। तभी तो उनके विशाख, ध्रुव स्वामिनी, चंद्रगुप्त ये सब हैं, है ना। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा नाटक प्रसाद जी का नहीं है? स्कंदगुप्त, अजातशत्रु, जन्मेजय का नागयज्ञ या फिर हर्षवर्धन? तो बताइए थर्टी वन का क्या उत्तर होगा? तो थर्टी वन का होगा डी, हर्षवर्धन। ये आप मुझे बताएँगे ये किसका लिखा हुआ है, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं आपके। विवाह मुक्ति एवं पुनर्विवाह की समस्या को प्रसाद जी ने किस नाटक में प्रस्तुत किया है? ठीक है, बताइए किस नाटक में प्रस्तुत किया है? चंद्रगुप्त, ध्रुव स्वामिनी, स्कंदगुप्त या विशाख? तो थर्टी टू का बी है ध्रुव स्वामिनी। क्यों किया उन्होंने पुनर्विवाह की समस्या? क्योंकि ध्रुव स्वामिनी अपनी बाद में शादी करती है दोबारा से। वहाँ पर ये उठाया गया धर्म गुरुओं के सामने जब ये नाटक का अंत आता है वहाँ पर उठाया गया ये प्रश्न दोबारा की पुनर्विवाह के लिए। युगे युगे क्रांति नामक नाटक के रचयिता कौन है? धर्मवीर भारती, मोहन राकेश, विष्णु प्रभाकर, जगदीश चंद्र माथुर। तो युगे युगे क्रांति नाटक के जो रचयिता हैं उनका नाम बताइए क्या होगा? तो सिक्सटी वन का आपका उत्तर होगा सी, विष्णु प्रभाकर। पीढ़ीगत संघर्ष की अभिव्यक्ति विष्णु प्रभाकर के किस नाटक में है? टूटते परिवेश, युगे युगे क्रांति, डॉक्टर या फिर किसी में नहीं? पीढ़ीगत संघर्ष जो चलता है वो विष्णु प्रभाकर ने किस नाटक में दिखाया है? तो ये नाम से ही पता चल रहा है युगे युगे क्रांति की। हर युग में पीढ़ी बदल जाती है और पुरानी पीढ़ी और नई पीढ़ी का आपस में संघर्ष होता है या विचार टकराते हैं, जो भी होता है उसके ऊपर उन्होंने लिखा है। कोणार्क नाटक के रचयिता कौन है? जगदीश चंद्र माथुर, गोविंद वल्लभ पंत, मोहन राकेश या फिर कोई नहीं? तो कोणार्क के बारे में आपको बताना है। तो सिक्सटी थ्री का आपका उत्तर होगा ए, जगदीश चंद्र माथुर। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है, प्रसादोत्तर नाटकों का प्रारंभ कब से कब से माना जाता है? अब भारतेंदु युग भी हो चुका है, प्रसाद युग भी हो चुका है, अब चल रहे हैं हम प्रसादोत्तर यानी कि प्रसाद जी के बाद के 1920, 1936, 1950, 1975। तो 64 का आपका उत्तर होगा सी, 1950 ईस्वी से प्रारंभ माना जाता है। ठीक है, 64 का सी। अगला प्रश्न है, प्रभुसत्ता संपन्न शासक एवं गरीब शिल्पी की संघर्ष कथा इनमें से किस नाटक की विषय वस्तु है? पहला राजा, कोणार्क, शारदिया, दशरथ नंदन। तो 65 का आपको होगा बी, कोणार्क। ठीक है, इसमें क्या दिखाया है? इसमें प्रभु सत्ता संपन्न शासक एवं गरीब शिल्पी जो बनाते हैं तो वो जो शिल्पी बनाने वाले हैं, उनके संघर्ष की इसमें कथा दिखाई है कोणार्क में, ठीक है? पढ़ना बहुत अच्छा आपको मिलेगा इससे सीखने के लिए कुछ। शारदिया नाटक के रचयिता कौन है? मोहन राकेश, धर्मवीर भारती, जगदीश चंद्र माथुर या फिर विष्णु प्रभाकर? तो सिक्सटी सिक्स का आपका उत्तर होगा सी, जगदीश चंद्र माथुर। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। अश्वत्थामा का ब्रह्मशस्त्र, ब्रह्मास्त्र आधुनिक युग में किसकी याद दिलाता है? परमाणु अस्त्रों के विध्वंसक स्वरूप का, घृणा का पूंजीभूत रूप, अश्वत्थामा की वीरता या फिर इनमें से कोई नहीं। तो अश्वत्थामा का जो ब्रह्मास्त्र का आधुनिक युग में याद दिलाता है कि परमाणु अस्त्रों के विध्वंस विध्वंस स्वरूप का उनके उससे वहाँ विनाश हुआ और आजकल जो परमाणु अस्त्र है उनसे भी यही पता चलता है कि वे विध्वंसक स्वरूप है। अंधा युग में कुल कितने अंक हैं? दोस्तों, आपको हर नाटक के अंक भी पता होने चाहिए। जैसे आपके विशाख हो गया, आपका चंद्रगुप्त हो गया, ध्रुव सामनी हो गया, आपके मोहन राकेश के नाटक हो गए हैं। तो उन सब के आपको जितने भी नाटक हैं, अंक ज़रूर पता होने चाहिए सबके कि किसमें कितने अंक हैं। तो अभी तो यहाँ भी हमने दो चार लिए हैं आपके क्वेश्चंस, लेकिन मोस्टली आपको सभी का पता होना चाहिए। अंधा युग में कुल कितने अंक हैं? पाँच, आठ, सात या छः? तो नाइन्टी टू का आपका उत्तर होगा ए, पाँच अंक हैं इसमें, ठीक है। इन अंकों के नाम भी अलग प्रतीक दिए हैं इन्होंने, प्रतीक मानकर किया है इनको उन्होंने विभाजन। देखना ये आप बहुत अच्छे प्रश्न बनते हैं यहाँ से भी, तो उनको आप देख लेना। कौन सा नाटक रंगमंच की दृष्टि से अधिक उपयुक्त है? अंधा युग, स्कंदगुप्त, चंद्रगुप्त या उपयुक्त सभी? तो कौन सा नाटक रंगमंच की दृष्टि से? अब ये जो बताना है अंधा युग मैंने आपको भी बताया था किसका है और ये दोनों आपको पता ही है किसके, लेकिन इन तीनों में से कौन सा है? तो 93 का आपका होगा ए, यानी कि अंधा युग जो है नाटक रंगमंच, यानी कि जो हम रंगमंच पर खेल सकते हैं, अच्छे से उसको दिखा सकते हैं। महेंद्र नाथ और सावित्री किस नाटक के पात्र हैं? बकरी, आठवां सर्ग, आधे अधूरे, लहरों के रज, राजहंस। ये तो सभी को पता है कि महेंद्र और सावित्री किसके आधे अधूरे के हैं, ठीक है। नाटक जारी है, रचना किस विधा की है? नाटक, निबंध, कविता या फिर उपन्यास? तो 96 का उत्तर आपका होगा सी। अब देखिए, इस नाम से हम लोग कंफ्यूज हो सकते हैं कि जो नाटक जारी है तो नाटक ही होगा, लेकिन यह कविता है। लेकिन यह कविता किसकी है, आप ये मुझे बताएँगे, ठीक है। मुझे चाँद चाहिए किस विधा की कृति है? नाटक, निबंध, कविता, उपन्यास। तो 97 का आपका होगा डी, ये है उपन्यास, ठीक है। इसको भी आप नोट डाउन कर लें। अब आ जाइए एकांकी पर। अंडे के छिलके किसका एकांकी संकलन है? विजय तेंदुलकर, मोहन राकेश, हरिकृष्ण प्रेमी, गिरजा कुमार माथुर। तो 98 का आपका उत्तर होगा बी, मोहन राकेश का, है ना। चलिए अब आगे चलते हैं आपके प्रश्नों पर।
अगला प्रश्न है आपका, दीपदान एवं बादल मृत्यु नामक संकलन किस एकांकीकार के हैं? रामकुमार वर्मा, जगदीश चंद्र माथुर, उदयशंकर भट्ट, विष्णु प्रभाकर। तो इसमें आपको बताना है कि दीपदान एवं बादल की मृत्यु संकलन है किस एकांकीकार के हैं। तो 99 का आपका उत्तर होगा ए, रामकुमार वर्मा के। इसको ज़रूर नोट डाउन करें, ठीक है, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है आपका। प्रकाश और परछाई की किस एकांकीकार की रचना है? धर्मवीर भारती, विष्णु प्रभाकर, बेचैन शर्मा उग्र, हरिकृष्ण प्रेमी। तो हंड्रेड का आपका उत्तर होगा बी, विष्णु प्रभाकर जी। चलिए अगला प्रश्न है, इनमें से चिरंजीत किस विधा से जुड़े हुए कृतिकार हैं? निबंध, नाटक, एकांकी, आत्मकथा। तो 101 का आपका होगा सी, एकांकी के, ठीक है, ये जो है एकांकी से जुड़े हैं। कौन? चिरंजीत। चलिए अगला प्रश्न है, चतुर्भुज महाशय किस विधा की रचना है? नाटक, एकांकी, जीवनी या फिर रिपोर्ताज? तो आपका एकांकी ही चल रहा है तो आप समझ गए होंगे कि इसका उत्तर एकांकी ही होगा, है ना। अगला प्रश्न है, मुझे जीने दो के रचयिता का नाम छाटिए। आर सी प्रसाद मिश्र सिंह, प्रकाश चंद्र गुप्त, सत्येंद्र शरत या फिर रेवती शरण शर्मा। तो 103 का आपका क्या उत्तर होगा? डी, रेवती शरण शर्मा। क्या है? मुझे जीने दे, मुझे जीने दो के रचयिता रेवती शरण शर्मा। इनमें से कौन सा एक एकांकी सत्येंद्र सत्येंद्र शरत का है? तो बताइए कौन सा है? 104 का उत्तर कलंक मोचन, शोहदा, होटल या फिर चक्रव्यूह। तो 104 में कौन सा एकांकी सत्येंद्र शरत का है? तो 104 का आपका उत्तर क्या होगा? बी, शोहदा, ये इनका है। अब बाकी बचे तीन, ये किस किस के हैं ये भी आपको मैं बता देती हूँ। आपका जो कलंक मोचन है वह है, नोट डाउन कर लेना तभी अच्छा लगेगा मुझे अगर आप इनको लिख लेंगे कि ये किस किस के हैं, नहीं तो मुझे, मैं मेहनत कर रही हूँ तो लगे कि हाँ मेहनत हमारी वसूल हो रही है, हम अच्छे से पढ़ा रहे हैं। तो ये आप कर, कर लीजिए। कलंक मोचन आरसी प्रसाद सिंह का है। फिर आपका आता है, अब ये बी तो उनका है ही है सत्येंद्र शरद जी का। अब सी देखिए किसका है, होटल किसका है, होटल नोट कर लीजिए, होटल है प्रकाश चंद्र गुप्त जी का, प्रकाश चंद्र गुप्त, ठीक है, इसको भी नोट कर लीजिए आप। अब आते हैं डी पर चक्रव्यूह। चक्रव्यूह किसका है? ये है लक्ष्मी नारायण मिश्र जी का, इसको भी नोट कर लीजिए, ठीक है, लक्ष्मी नारायण मिश्र। चलिए आगे चलते हैं। लक्ष्मी का स्वागत किस एकांकीकार की कृति है? उपेंद्र नाथ अश्क, सेठ गोविंद दास, रामकुमार वर्मा, गोविंद वल्लभ पंत। तो 105 का आपका उत्तर क्या होगा बताइए जल्दी से, अगर आपको पता है तो 105 का आपका उत्तर है ए, उपेंद्र नाथ अश्क। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। को कबूतर खाना किस एकांकीकार की रचना है? विनोद रस्तोगी, मोहन राकेश, भुवनेश्वर, जगदीश चंद्र माथुर। तो 106 का आपका उत्तर है डी, इसको भी आप नोट डाउन कर लें। प्रकाश चंद्र गुप्त की रचना कौन सी है? टूटे हुए दिल, उतार चढ़ाओ, विजय किसकी या फिर नया जन्म? तो 107 का उत्तर आप बताइए। 107 का है सी, विजय किसकी। देखिए एक तो आपको ये पता चल गई और एक मैंने प्रकाश चंद्र गुप्त की रचना आपको ऊपर भी बताई है, तो दो रचनाएँ आपके पास हो गई हैं प्रकाश चंद्र गुप्त की, यानी कि दो एकांकी इनके आपके पास हो गए हैं। ऊंचा पर्वत गहरा सागर इनमें से किस एकांकीकार की रचना है बताइए। 108 का उत्तर गोविंद बल्लभ पंत या फिर विष्णु प्रभाकर, चिरंजीत या फिर प्रकाश चंद्र गुप्त। तो 108 का होगा बी, विष्णु प्रभाकर की ऊंचा पर्वत गहरा सागर। अगला प्रश्न है, कौन सी कृति उपेंद्र नाथ अश्क की नहीं है? यानी कि इसमें से तीन उनकी है पर एक उनकी नहीं है, तो कौन सी नहीं है? चरवाहे, साहब का जुकाम, क्रांतिकारी या पक्का गाना। 109 का आपका उत्तर होगा सी, क्रांतिकारी। अब क्रांतिकारी के कौन है रचनाकार? इसके हैं उदय शंकर भट्ट जी। नोट कर लीजिए, आपके आंसर आज मैं बताती चल रही हूँ साथ के साथ, जिससे आपको दिक्कत ना हो। ठीक है, ये मतलब ठीक है, आप ये कर लीजिए। हैं, अगला प्रश्न है, डॉक्टर रामकुमार वर्मा की कृति इनमें से कौन सी है? धूमशिखा, मातृ मंदिर, कौमुदी महोत्सव, प्रकाश और परछाई। तो डॉक्टर रामकुमार वर्मा की इसमें आपको बतानी है कौन सी कृति है, तो 110 का आपका उत्तर होगा सी, कौमुदी महोत्सव। ठीक है, अगला प्रश्न है आपका, कौन सी कृति मोहन राकेश जी की नहीं है? तो इसका मतलब इसमें तीन उनकी है लेकिन एक उनकी नहीं है। तो 111 में अंडे के छिलके, सिपाही की महाकर्फ्यू या फिर चतुष्पथ, कौन सी उनकी नहीं है, ये हमें बताना है। एक मिनट बच्चों, 107, हाँ हम इनमें थोड़ा सा दोबारा हम इन क्वेश्चन में आ गए हैं। इसमें आपको बताना था मुझे, जैसे ये प्रकाश चंद्र गुप्त की रचना कौन सी है, इसमें 107 में मैंने आपको उत्तर बताया था सी, विजय किसकी। लेकिन ये जो तीन रह गई हैं ये किस किस की है ये भी आप नोट कर लीजिए। इसमें जो है आपका ए का है आरसी प्रसाद मिश्र, आरसी प्रसाद मिश्र, यहाँ ये मैं बतानी भूल गई थी आपको, मैंने फिर बाद में देखा कि ये तो बच्चों को बताई नहीं। तो एक ही टूटे हुए दिल के हैं आरसी प्रसाद मिश्र। फिर बी है आपकी उतार चढ़ाव, उतार चढ़ाव की हैं रेवती शरण शर्मा, नोट कर लीजिए इनको, रेवती शरण शर्मा। फिर डी है नया जन्म, नया जन्म के हैं चिरंजीत। आपको भी बताया था कि ये किस विधा से हैं, एकांकी विधा से, चिरंजीत, ठीक है। ये हो गया आपका प्रश्न सातवां। अब इस नौ में भी आपके थोड़ा सा बताना है मुझे, इसमें तो शायद मैंने बता दिया है 109 में, हाँ आपको मैंने बता दिया है 109 में उदय शंकर भट्ट हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। आप दसवां हमारा हो चुका है, इसमें कौमुदी महोत्सव मैंने इसका उत्तर बताया आपको। आते हैं अब 111 पर, कौन सी कृति मोहन राकेश जी की नहीं है? अंडे के छिलके, सिपाही की महाकर्फ्यू या फिर चतुष्पथ। तो 111 में आपको बताना है क्या उत्तर होगा आपका। 111 में इसमें राकेश जी की नहीं है, तो इसमें चतुष्पथ उनकी नहीं है। चतुष्पथ के ऊपर हमने अभी आपको बताया था इसके बारे में, तो ये आपके ऊपर लिखी हुई है, ठीक है, इसको आप देख लेना। हाँ चलिए आगे चलते हैं। अब नाटकों में पात्रों की संख्या अधिक होने से किसमें बाधा पड़ती है? अभिनेता, रंगमंचीयता, देशकाल एवं वातावरण, संवाद योजना व उद्देश्य विधान। तो बताइए इसमें क्या होगा आपका उत्तर? तो इसमें एक सौ बारह बारह में होगा आपका उत्तर अभिनेता व रंगमंचीयता। जब पात्रों की संख्या अधिक हो जाती है तो क्या होता है, अभिनय जो है ठीक प्रकार से नहीं हो पाता है और रंगमंच में भी जो है परेशानी आती है, उसका अच्छे से हम नहीं कर पाते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है, भीष्म साहनी की नाट्यकृति कौन सी है? कबीरा खड़ा बाजार में, शुतुरमुर्ग, पेपर वेट या फिर द्रौपदी। अब इसमें से चार हैं, चार में से कोई एक ही इनकी हो सकती है, तो इनकी है ए, कबीरा खड़ा बाजार में 121 का आपका ए है। लेकिन ये तीनों किसकी हैं तो आपको बता देती हूँ। ज्ञानदेव जो शुतुरमुर्ग है वो आपकी ज्ञानदेव अग्निहोत्री, ठीक है, अग्निहोत्री, नोट कर लीजिए इसको, ज्ञानदेव अग्निहोत्री की है शुतुरमुर्ग। अब रही पेपर वेट, पेपर वेट है राकेश बख्शी, इसको नोट कर लीजिए, राकेश बख्शी, ठीक है। फिर आपकी डी बची द्रौपदी, द्रौपदी है सुरेंद्र वर्मा। ये आपके हो गए चारों चारों रचनाओं के नाम आपको पता चल गए। फिर अगला प्रश्न है आपका, रचनाकार अपने परिवेश से उखड़कर शून्य हो जाता है, इस तथ्य को मोहन राकेश के किस नाटक में दिखाया गया है? आधे अधूरे में, लहरों के राजहंस में, आषाढ़ एक दिन में, अंडे के छिलके में। तो बताइए मोहन राकेश का किसमें दिखाया गया है? तो ये 122 का आपका होगा सी, आषाढ़ का एक दिन। ये किस को दिखाया गया। अब इसमें भी जो है आपसे प्रश्न बन जाता है कि रचनाकार अपने परिवेश से उखड़कर शून्य हो जाता है। ये एक कथन भी है उसमें, किसने कहा है ये? आषाढ़ का एक दिन में कालिदास ने कहा है, किसने कहा है? भारतेंदु युग के किस नाटककार को प्रहसन लिखने में कुशलता प्राप्त थी? बालकृष्ण भट्ट, राधा कृष्ण दास, राधाचरण गोस्वामी, गोपाल राम गहमरी। तो बताइए किसको प्राप्त थी, किस नाटककार को प्रहसन? भारतेंदु जी का तो अभी आया ही था एक ऊपर अंधेर नगरी, लेकिन 123 का आपको उत्तर बताना है, इसका होगा राधाचरण गोस्वामी। कुशलता प्राप्त इन्हों को थी, भारतेंदु जी ने भी लिखे हैं। ठीक है, प्रसाद जी के नाटकों के अनुकूल रंगमंच हिंदी में नहीं था, यह कथन किस आलोचक का है? डॉक्टर अशरत ओझा, डॉक्टर गोपाल राय, नंदगोपाल वाजपेयी, रामचंद्र शुक्ल। ये कह रहे हैं कि प्रसाद जी के जो नाटक हैं, उनके उनके जो नाटक थे वो रंगमंच के अनुकूल हिंदी में नहीं थे। तो मतलब क्या हुआ इसका, तो कौन से नहीं थे? 124 का आपका उत्तर है बी, डॉक्टर गोपाल राय ने कहा है। सबकी अपनी अपनी राय होती है सबके बारे में। रणधीर प्रेम मोहिनी नाटक के रचयिता इनमें से कौन है? भारतेंदु, लाला श्रीनिवास दास, राधाचरण गोस्वामी, बालकृष्ण भट्ट। तो इसमें है बताना है कि रणधीर प्रेम मोहिनी जो नाटक है उसके रचयिता कौन है। ये क्वेश्चन ऊपर आपको आ भी चुका है, तो ये तो आपने एकदम आसानी से लगा लिया होगा। लाला श्रीनिवास दास कौन है? लाला श्रीनिवास ये भी आपको बता दिया गया है। भारतेंदु जी ने विद्या सुंदर नाटक कब लिखा, इसके बारे में भी ऊपर आया था। ये जो है आपका अनुवादित है और किससे है ये भी आपको बताया गया था, लेकिन कौन से सन में है? तो 126 का आपका उत्तर होगा सी, अठारह सौ अड़सठ, यानी कि 1868। चलिए, मर्चेंट ऑफ वेनिस का दुर्लभ बंधु नाम से अनुवाद किसने किया? मर्चेंट ऑफ वेनिस का दुर्लभ बंधु श्रीधर पाठक, प्रताप नारायण मिश्र, भारतेंदु जी, राजा लक्ष्मण सिंह। तो 127 का उत्तर आपका सी, ये भी ऊपर आपका हो चुका है, लेकिन दूसरे तरीके से ये प्रश्न आपके सामने था। भारतेंदु जी का पहला मौलिक नाटक कौन सा है? नीलदेवी, भारतजननी, विश्वस्य विषमौषधम या फिर सती प्रताप। तो 128 का आपका होगा बी, विश्वस्य विषमौषधम इनका मौलिक नाटक था। किस नाट्यकृति की रचना भारतेंदु जी ने एक ही रात में की थी? देख लो, एक रात में उन्होंने इतनी अच्छी रचना की और बहुत अच्छी रचना की है वो। नीलदेवी, विश्वस्य विषमौषधम, अंधेर नगरी, सत्य हरिश्चंद्र, बहुत अच्छा नाटक है इनका। और ये सिलेबस में भी है, लो बीए में भी है सिलेबस में ये, एमए में भी इसका तो थोड़ा बहुत आता है क्वेश्चंस। तो इसकी देखो उन्होंने एक रात में रचना की थी, कितने मेहनती थे ये लोग। तो इसका 135 का आपका उत्तर होगा अंधेर नगरी। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। व्यक्ति को ब्रह्म संघर्ष ही नहीं, आंतरिक बाह्य संघर्ष ही नहीं, आंतरिक संघर्ष भी झेलने पड़ते हैं। यह किस रचना के संदर्भ में सटीक है? अब ये पंक्ति जो है नाटक से ली गई, अभी ऊपर आपकी उसकी भी आई थी नाटक की एक की मैंने बताया था कि वहाँ से ये कालिदास से संबंधित है, तो वहाँ पर भी आप यहाँ बताएंगे किससे संबंधित है, कौन से नाटक से झेलने पड़ते हैं बाह्य संघर्ष के साथ, कौन से जो आंतरिक संघर्ष हमारे अंदर चलते हैं उनसे भी इंसान को जूझना पड़ता है। तो 136 का आपका उत्तर होगा डी, अंधा युग में। ठीक है, कौन सा एकांकी गणेश प्रसाद द्विवेदी जी का नहीं है? शर्मा जी, कामरेड, नानक की नमाज़ या फिर गोष्ठी? तो इसमें आपको बताना है कौन सा एकांकी गणेश प्रसाद द्विवेदी का नहीं है। वन थर्टी सेवन का उत्तर। तो शर्मा जी बताइए कौन सा है? एक सौ सैंतीस का आपका उत्तर होगा सी, नानक की नमाज़। तो ये मैं आपके लिए छोड़ रही हूँ, इसमें आप मुझे बताएँगे कि ये किसका है। चलिए अगला प्रश्न है, सेठ गोविंद दास किस काल के नाटककार हैं? भारतेंदु युग, द्विवेदी युग, प्रसाद युग या प्रसादोत्तर युग? सेठ गोविंद दास जी के बारे में बताना है कब के हैं, तो वन थर्टी एट का आपका उत्तर होगा सी, प्रसाद युग का। चलिए आगे चलते हैं। गरुड़ ध्वज इनमें से किस नाटककार की कृति है? जयशंकर प्रसाद, रामकुमार वर्मा, लक्ष्मी नारायण वर्मा या फिर लक्ष्मी नारायण लाल? तो वन थर्टी नाइन का आपका उत्तर होगा सी, लक्ष्मी नारायण वर्मा। फिर अगला, जयादित्य नाटक की कथा का संबंध किस काल से है? मुगल काल, मौर्य काल, हर्षवर्धन काल, गुप्त काल। तो 140 का आपका होगा सी, हर्षवर्धन काल से जयादित्य। प्रसाद जी का अंतिम नाटक कौन सा है? स्कंदगुप्त, चंद्रगुप्त, ध्रुव स्वामिनी, विशाख। अंतिम नाटक पर पूछा है तो कौन सा है? 141 का सी, ध्रुव स्वामिनी। प्रथम कौन सा है बताएँगे आप कमेंट बॉक्स में। कालक्रम की दृष्टि से प्रसाद जी का कौन सा नाटक पहले आएगा? स्कंदगुप्त, ये तो अभी आ गया भाई, आपको बताने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी अब। तो प्रसाद जी का कौन सा नाटक पहले आएगा? स्कंदगुप्त, अजातशत्रु, ध्रुव स्वामिनी, जन्मे जी का नाग। तो ये तो हमारा एलिमिनेट हो गया, ध्रुव स्वामिनी तो अंतिम है। तो आपका 142 का आपका उत्तर होगा बी, अजातशत्रु। अब तो आपको पता चल गया कि प्रथम कौन सा है। तो आपकी ये सारे 65 क्वेश्चंस कंप्लीट हो चुके हैं और मुझे लगता है कि वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी। सारे क्वेश्चंस भी आपको बहुत अच्छे लगोगे, लगे होंगे। आपको लगा होगा कि मैडम ने जितने भी क्वेश्चंस लिए हैं सारे सिलेक्टेड लिए हैं और बहुत अच्छे क्वेश्चंस लिए हैं। अगर लगा है ऐसा तो वीडियो को करिए ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, आगे पहुंचाइए सबके पास, जिससे सबको ही इसका बेनिफिट्स मिले।